हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल लान पितरिचा आज के इस वीडियो में मैं आपको रियक्शन वित अमोनिय डेरिवेटिवस बताँगो जो मैंने इसके प्रीविएस वीडियो में आपको डिसकस करा था तो इसके आगे का पार्ट और जितनी भी रियक्शन से वह मैं अब लिया है Acetaldehyde, Acetaldehyde CS3CHOO यह हमने लिया है और Ammonia के साथ पूरी रियक्शन इसमें H2NOH, उसके पर हाइड्रोजन के इसमें हमने का रहा है CS3CH, C-Double-Bond-NOH, इसमें हमारा आटेश्ट हो गया वाटर हाँ से हमारा रिमोब हो गया, तो यह हो गया Acetaldoximine, उसके बद हमारा वाटर रिमोव हुआ है यहां तो डबल बॉर्ड नोह इसमें अटेच हुए जो है ऐसी टॉक्समाइन उसकी बाद क्या है जो ऑक्जिम से उसमें हम आइडरलाइस करेंगे अल्कॉल एल्डी हैट्स में और कृटॉन्स में तो इसकी रियक्शन हम एसीड के साथ करवाएंगे तो इसमें सेकेंड हमने क्या है रियक्शन विद हाइडराजीन तो इसमें क्या है हमारा एल्डी हैडो जो कृट्टोन से रियक्ट करते हाइडरोजीन के साथ तो वो हाइडरोजोन बनाते हैं तो यह हमने C double bond O यहाँ पर हमने यह लिया है और H2N NH2 यह हाइडरोजीन है, इसके प्रिजन से हम रियक्शन करवाएंगे यह हाइडरोजीन तो इसमें हमारा क्या अप्टेंड होगा हाइडरोजीन हमें मिलेगा C double bond N NH2 प्लस वाटर ही हमारा हाइडरोजीन है दैने CH3CHO यह एडरोजीन लिया है फिर हमने किटोन लिया है, CH3C double bond और CH3, इसकी भी हम इसमें रियक्शन करवाएंगे वाटर की प्रिजन्स में तो CH3C M2H2 वाटर तो यह हमारा हो जाएगा असे टोन हाइडरोजीन दैन थर्ड क्या है, रियक्शन विद फिनाइल हाइडरोजीन इसमें हमारा क्या है, LD हैडोरक टोन है, एक करेंगे फिनाइल हाइडरोजीन के साथ तो क्या फॉम करेंगे, फिनाइल हाइडरोजीन फॉम करेंगे, तो इसका basic sis कली structure, इसका क्या है, C double bond और से हम लेंगे, तो यह हो जाएगा NH2 NHC 6H5, यह हमारा Phenyl Hydrazine है Hydrogen की presence में reaction होगी तो क्या है यहां से water हमारे remove हो जाएगा और बागी का जो यह पार्टे यह यहां test हो जाएगा तो यह हो जाएगा Phenyl Hydrazine तो सबसे पहले इसको भी हम किसमें अप्लाई करेंगे Acetildyhead और Piton में अप्लाई करेंगे तो यह क्या है Acetildyhead CH3CHO तो यह हमारा Phenyl Hydrazine है NH2NAC6H5 यहां है water remove हो जाएगा और बागी सब यहां add on हो जाएगा तो यह हमारा बन जाएगा Acetildyhead Phenyl Hydrazine फिर हमने किटोन में इसमें लिया है पूरा यह तो यहां से हमारा water यह liberate हो जाएगा और यह पूरा यहां टेश्ट हो जाएगा तो यह हो जाएगा Acetone Phenyl Hydra जोन तो यह बिसिकली दू हमारे बन गए इसमें इसके बाद फूर्थ हमारी क्या है reaction with semi-carbazide तो इसमें क्या है semi-carbazide हमारा react करेगा LDHID के साथ तो क्या बनाएगा एक crystalline compounds बनाएगा जिसे हम semi-carbazide zones बोलते हैं तो यह यहां पर C double bond है यह बिसी के लिए फिर हमने इसके structure लिया जैसे यहां पर NH2, NHCO, NH2 इसके साथ reaction करवेगा तो water हमारा यहां out हो जाएगा और semi-carbazide zone यह हमारा पूरा इस से attach over यहां यह बन जाएगा CH3, CH, Acetylty साथ हम reaction कराएगे तो यह हमारा Acetylty